देश का उभरता digital media network JT news only truth.
Rehan Khan के लिए रुबीना बन गई यशोदा और एक दिन फांसी के फंदे से झूलती मिली। पीड़ित परिजनों ने बताया कि मांस खाने को कहता था और पीटता भी था। मुंबई में यशोदा की हत्या के इल्जाम में पुलिस ने रेहान को गिरफ्तार कर लिया है। रेहान से यशोदा ने 2018 में भागकर शादी की थी। उसके घर वालों का कहना है कि रेहान उनकी बेटी को मारता पीटता था। मुंबई पुलिस ने रेहान खान नाम के एक शख्स को पत्नी की हत्या करने के आरोप में गिरफ्तार किया है। रेहान की पत्नी यशोदा खटीक धारावी स्थित अपने घर में सीलिंग रोड से लटकी हुई पाई गई। पुलिस ने यशोदा की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद रेहान की गिरफ्तारी की है। वहीं आरोपित रेहान का कहना है कि उसकी बीवी ने फांसी लगाकर आत्महत्या की है। 24 वर्षीय यशोदा मध्य प्रदेश के कटनी की रहने वाली थी। वह 2018 में रेहान खान के साथ घर छोड़कर मुंबई चली आई थी और बाद में मुंबई में ही रहने लगी। यशोदा ने रेहान से मुंबई में ही शादी की और वहीं धारावी में रहने लगी। यशोदा के परिजनों का आरोप है कि रेहान यशोदा पर जबरन धर्म परिवर्तन का दबाव बनाता था और उसका नाम बदलकर रुबीना रख दिया गया था। परिवार का यह भी आरोप है कि रेहान शराब के नशे में यशोदा की पिटाई करता था, उसे मांस खाने को मजबूर करता था। यशोदा के परिवार की शिकायत पर धारावी पुलिस ने मामले की जांच शुरू की और आरोपित रेहान पर आईपीसी की धारा 302 के तहत मामला दर्ज किया है। साथ ही रेहान पर हत्या के मामले को आत्महत्या दिखाने का भी आरोप लगा है। वहीं धारावी पुलिस स्टेशन के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक विजय कांडलगांवकर ने कहा कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट से साफ है कि यशोदा खटीक की मौत गला घोटने से हुई थी। रेहान खान और यशोदा खटीक के दो बच्चे हैं। बता दें कि इससे पहले धारावी में विश्व हिंदू परिषद ने यशोदा को न्याय दिलाने के लिए एक मार्च निकाला था। वीएचपी का आरोप है कि यह मामला lovejihad का है।
ऐसे ही बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए JT News Only Truth और सब्सक्राइब करें हमारा YouTube news channel JT news only truth.